कि नमस्कार मैं हूं जावीद देश्मक्सवला पुर्णामा में सभी दर्शकों का स्वागत है आज हमारे पास एक अर्थ शास्त्री की एक वीडियो आई है जिसमें भाजपा और अर्थिक का गार के उपर खड़ा आज अपने अंतिम सांसे गिन रहा है देखिए एक वीडिय जो इस देश के लोगों को समझ में आ जाएगा कि भाजपार अर्थ शास्त्री चेतावनी दे रहे है कि इंडिया आर्थित तबाही के मुहाने पर खड़ा है देश की जीडिपी 8.5 परतिशत से सुनने पर आ चुकी है यूएन ओच चेतावनी दे रहा है कि इंडिया के आधे लोग बिरोजगार हो जाएंगे 52 करोड गरीब जो रोज कमा के खाते थे वो आज बुखमरी के कगार पर खड़े हैं क्योंकि RSS के दूसरे सरसंग चालक MS गोलवलकर की पुस्तक वी और अवर नेशन हुड डिफाइंड को पढ़ोगे तो समझ जाओगे कि अर्थवयोस्ता की कमर तोड़ना RSS का मुख्य मक्षद है गोलवलकर ने लिखा है कि सत्ता में हमेशा रहने के लिए 95% देश को बरबाद करना जरूरी है गोलवलकर के नियम के अनुसार 95% देशवाश्यों को गरीब बनाया जाता है और चंद गुलाम किस्म के लोगों को ही शर्वशक्तिमान बना दिया जाता है ऐसा करके हमेशा के लिए सत्ता को हत्याया जा सकता है एक अच्छे परशाशन को ये सुनिश्चत करना चाहिए कि उसके राज्य में जन्ता की आमदनी कम से कम रहे धनवान नागरिकों परने अंत्रण करना कठीन होता है इसलिए देश की दोलत ऐसे लोगों के हाथ में कैंद्रित कर दी जानी चाहिए जो परशाशक के परती वफदार हों नोट बंदी, जी एस्टी, बेंकों के बढ़ते एन पीए, पी एमसी सरकारी कमपनियों को बेचना, रोजगार खत्म कर देना दंगे करवा कर अरबों खर्बों की संपती को नुक्षान पहुचाना समिधान को बदल कर कमजोर कर देना ये सब एक सडियंत्र के तहद किया जा रहा है यूएन की रिपोर्ट के अनुसार 2016 से 18 तक रोज एक अज़्यार 95 अमीर भारती देश छोड़कर विदेशों में बस रहे है जरागोर करों की देश के अर्थोरस्ता डूब रही है और सरकार के चहरे पर शिकन भी नहीं है वही जो गोलवलकर ने कहा की देश को कमजोर करके प्रभाद कर गोल वल करके वचन की कसोटी पर सरकार की आर्थिक नीतियों को गसकर देखिए आपकी समझ में आ जाएगा की जोल कहां है